नमस्कार, UPSC current affairs programme में अभी हम बात कर रहे हैं दृष्टिहीनता नियंत्रण नीति वाले देश के पहले राज्य के बारे में। हाल ही में Rajasthan सरकार ने दृष्टिहीनता नियंत्रण नीति लागू करने की घोषणा की है। दृष्टि के अधिकार को सुनिश्चित करने के मकसद से दृष्टिहीनता को नियंत्रित करने के लिए नीति लागू करने वाला Rajasthan देश का पहला राज्य बन गया है। इसके तहत दृष्टिहीनता की दर को कम करने और दृष्टिबाधित लोगों के जीवन में रोशनी लाने के लिए राज्य में एक व्यापक अभियान भी चलाया जाएगा। इस नीति के तहत राज्य में दृष्टिहीनता की दर जो वर्ष 2020 में एक दशमलव एक फीसदी थी, इसको नीति के माध्यम से शून्य दशमलव तीन फीसदी तक लाया जाएगा। इसके लिए राज्य सरकार के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने नीतिगत दस्तावेज भी जारी कर दिया है। इसके तहत सरकार अनिवार्य रूप से मेडिकल कॉलेजों में कॉर्निया प्रत्यारोपण और नेत्र बैंकों के लिए केराटोप्लास्टी केंद्र चलाएगी। Rajasthan में तीन लाख से अधिक दृष्टिबाधित लोगों के जीवन में सरकार की यह नीति रोशनी लाने का काम करेगी। साथ ही इस नीति के लागू होने के बाद अब निजी निकायों एवं वित्तीय सहायता प्राप्त गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा एकत्रित कॉर्निया को प्राथमिकता दी जाएगी और सभी जिलों में स्वयंसेवी संस्थाओं, न्यासों, अस्पतालों और धर्मार्थ संस्थाओं के सहयोग से दृष्टिबाधिता के उन्मूलन के व्यापक प्रयास किए जाएंगे। इस नीति में नेत्र विशेषज्ञों के साथ साथ सर्जन, स्नातकोत्तर छात्रों और नेत्रदान के लिए काम करने वाले काउंसलरों को भी विशेष प्रशिक्षण देने का प्रावधान किया गया है। राज्य सरकार की दृष्टिहीनता नियंत्रण नीति में दृष्टिहीनता के इलाज से संबंधित जन जागरूकता के साथ साथ तकनीकी सुधार गतिविधियों के लिए भी एक अभियान शामिल किया जाएगा। आपको बता दें कि दृष्टिहीनता और दृष्टि हानि के नियंत्रण के लिए केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में शुरू किया गया था। पूरी तरह से केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित इस राष्ट्रीय कार्यक्रम का मकसद दृष्टिहीनता के प्रसार की दर को वर्ष दो हज़ार बीस तक शून्य दशमलव तीन फीसदी तक लाना था। हालांकि इस मकसद को प्राप्त नहीं किया जा सका।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.